सभी भक्तों को श्रीशिवायनमस्तूभ्यम, हरहरमहादेव। सोमवार की अष्टमी के दिन संतान की कामना वाली महिलाएं ध्यान दें, जिनको संतान की प्राप्त है, संतान प्राप्त नहीं हो रही, पंद्रह साल बीस साल हो चुके हैं, लोगों की बातें सुन सुनकर बहुत ज़्यादा दुखी हो चुकी है, क्योंकि लोग तो बोलते ही हैं, हर बात के लिए बोलते हैं और विशेषकर महिलाओं को ज़्यादा ही बोलते हैं। अभी तक बच्चा पैदा नहीं हुआ, अभी तक संतान प्राप्ति नहीं हुई तुझे, इतने समय हो गए। तो इन सारे तानों को समाप्त करने के लिए महादेव का हाथ पकड़ लीजिए और सोमवार की अष्टमी के दिन ये उपाय कर लीजिए। सोमवार की अष्टमी के दिन उपाय आपको किस प्रकार से करना है? सबसे पहले तो आपको खीर का भोजन बनाना है। खीर का भोजन या तो सुबह बना लीजिए या शाम को बना लीजिए। उपाय पूरे दिन में कभी भी कर सकते हो, पर यदि आप चाहते हो कि मैं ही सही समय बताऊं आपको, तो फिर आप ये उपाय करिए प्रदोष काल में। प्रदोष काल कौन सा होता है? जब सूर्य अस्त होता है। तो सूर्य अस्त होने के 45 मिनट पहले तक, जब सूर्य अस्त हो जाता है तो उसके 45 मिनट पहले और सूर्य अस्त होने के 45 मिनट बाद जो डेढ़ घंटे का समय होता है वो प्रदोष काल होता है। तो खीर का भोजन आपको बना लेना है। खीर का भोजन बनाने के पास बनाने के बाद में जो बेलपत्री का वृक्ष हो आसपास में, उस बेलपत्री के वृक्ष के नीचे उसी की मिट्टी को उठाकर एक शिवलिंग का निर्माण कीजिए। पार्थिव शिवलिंग बनाइए, जल अभिषेक कर दीजिए। ज़्यादा सामग्री, ज़्यादा अभिषेक की सामग्री ना हो तो कोई बात नहीं, बस जल अभिषेक कर दीजिए। जो खीर बनाई है आपने, उस खीर का भोग भगवान को लगाइए। भोग लगाने का मतलब सम्मुख में खीर रखनी है आपको, शिव जी के बाबा से प्रार्थना करनी है कि बाबा इस खीर को प्रसाद बना दो। उसके बाद में एक लंबी बाती का घी का दीप आपको प्रज्वलित कर देना है उसी बेलपत्र के वृक्ष के नीचे। फिर बाबा का विसर्जन कर देना है। अब उसी के बाद में आपको एक ब्राह्मण और ब्राह्मणी और उनके बच्चे को बुलाना है। मंदिर का ब्राह्मण जरूरी नहीं है कि मंदिर से ही ब्राह्मण और ब्राह्मणी बुलाना है। जो वर्ण से ब्राह्मण हो, वर्ण, वर्ण से ब्राह्मण हो, जैसे वर्ण होता है ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, तो जो वर्ण से ब्राह्मण हो उस वर्ण वाले ब्राह्मण और ब्राह्मणी और उनके बच्चे को बुलाकर इसी बेलपत्री के वृक्ष के नीचे बिठाकर ब्राह्मणी के बच्चे को उसकी गोद में बिठाकर जो आपने खीर बनाई है उस खीर का भोजन कराइए और उन्हीं की जूठी खीर को पति और पत्नी दोनों बेलपत्री के वृक्ष के नीचे बैठकर खा लीजिए।
मात्र तीन महीने लगेंगे या फिर अगली सोमवार की जो अष्टमी आने वाली है, उस सोमवार की अष्टमी से आने से पहले लोगों के ताने सुनाई देना आपको बंद हो जाएंगे। आप गर्भवती भी होंगी और आपको संतान की प्राप्ति भी होगी। तीन महीने ही लगेंगे। कीजिए सोमवार की अष्टमी के दिन ये उपाय। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।